दोस्तों आज है 30 days weight loss challenge का 23rd day मैं खा रहा हूं एग साथ में एक चपाती आँगा और मुझे duty जाना है आठ बच चुके हैं आठ बचने को 5 मिनिट है और मम्मी उठ गए है मैं जल्दी से मम्मी से पूछता हूं क्यासा लग रहा है इसको continue करना है कि नहीं करना है पूछते हैं म मम्मी को और मम्मी का वेट आ के करेंगे जितना भी trip हुआ है उसके according कितना वेट इंग्रीज हुआ यह में सेम है अभी देखते हैं अभी नहीं मैं ड्यूटी से हूंगा फिर देखेंगे सो दोस्तों मैं जल्दी से बिगफस्ट करूँगा और चलो मम्मी से अभी बात करें तो आज आपके 7-8 दिन रहे हैं 30 देस के आज 23 तो कॉंटिन्यू करना है कि नहीं करना तो आप दो एक खाले ना तो साथ में थोड़ी सी चिपाती खाले ना ठीक है फिर आके देखते हैं मैं लेटर रहूं आके देखते हैं आपका बेड़ भी देखेंगे ठीक है मैं जा रहा है डूटी और मम्मी को आपने देखा जैसे ट्रैबलिंग में थोड़ी दिक्कत आई भूग जादा लगती थी मम्मी को देना पड़ा तो कोई नहीं आप 7-8 दिन पड़े हैं उसको कॉंटिन्यू करेंगे मम्मी के रहे हैं तो चलो देखते हैं क्या होता है और मैं जल्दी से जाके फिर वापस आता हूं और फिर आके स्केडियूल सेट करते हैं मम्मी का दो बच चुके हैं और मैं जुड़ी करे के गर वापस आ गया हूं और मुझे थोड़ा बाहर काम था पोस्ट ओफिस में तो मैं वहां पर किया था मम्मी से बात नहीं कर पाया आए नहीं कर दो से नहीं जाए बात नहीं से नहीं चाहीं तो आब इसको कॉंटिन्यू करेंगे और ममी से पूछते हैं और सुबह क्या खाया दो वाइट रोटी की और दो एंग और उसके बाद थोड़ी सी चाह फिकी तो 12 बज़े के तरीव एक नारील पनी तो पानी तो एक सेव लिया तो उसके बाद कुछ नहीं अब क्या खाना अब दाल खाऊंगी थोड़ी सी थोड़ी सी दाल खाएंगे चलो ठीक दोस्तो तीन बजने बाले हैं और मैं बाहर का अपना आकाम कराया मैं ने भी दाल खाई है मैं तीन दिन मैदे की रोटी खाखा के पग गया जो खाता तो कम ही था लेकिन खाना पड़ा मेरे को तो फाइनली आज मा ममी को बोला ता दाल बना भाए इंधिर cayards जो पेट के लिए बहुत अच्छी होती है, तो दोस्तों और टेस्टी भी बनती है, उसमें हलका सा घी डालना चाहिए क्योंकि थोड़ी ड्राइ होती है वो दाल तो बहुत ही टेस्टी होती है और मैं तो उसको खाता हूँ अफ्ते में एक दो बार तो जुरूर खाता हूँ तो फाइनली मम्मी अब वेट लॉस चैलेंज का 23rd डे है आज तो मम्मी को इवनिंग में हम क्या दे रहे हैं जो आप भी ले सकते हैं तो ये है मैं बताता हूँ आपको तो ये है सैलड खीरा और इसमें है टमाटर और ये साथ में दाल तो मम्मी ये ही खाएंगे आप ठीक है ये खाओ और अगर अगर अनर्जी लो लगे तो बता देना थोड़ी देर बाद एग गेंटे बाद दो गेंटे बाद आपको नारेल पानी देदेंगे या चाय देदेंगे फिकी ठीक है कॉंटिन्यू रखे ना वेट आपका 137 kg है ज्यादा कम नहीं हुआ ज्यादा नहीं बड़ा हम 134 से 137 आए है 34 35 36 37 तीन किलो भड़ा है तो तीन किलो भड़ा कोई बाद नहीं है कोई इतनी बड़ी बाद नहीं है अगर ऐसे कॉंटिन्यू रखोगे तो आपका फिर कम हो ज आपने हैं पर ले ठीक है कि दोस्तों आठ बजने को पंदरा मिनिट है मैं अपनी अपना वर्क आउट अपनी साइक्लिंग और अपना जो है प्रोटकॉल मैंने एक्सरसाइज कर चुका हूँ आप देख सकते हैं काफी स्पैटिंग आ रखी है और मम्मी को अभी एक्सरसाइज करवाता हूँ और आपको बताता हूँ कि 23 डे पे आपने कौन सी एक्सरसाइज करनी है तो सिंपल दो वर्क आउट बताऊंगा जिससे आपकी पूरी होल बॉड़ी की वर्क आउट हो जाएगी और स्टिफनेस कम रहेगी और अच्छे से जो है ब्लड फ्लो पूरी बॉड़ी में रहेगा और मसल में स्टिफनेस कम रहेगी तो दोस्तो अभी मैं मम्मी के साथ स्टार्ट करता हूँ थोड़ी दिर में और आपको बताता हूँ कि 23 डे पे आपने कौन सी वर्क आउट करना है तो थोड़ी सी अब भी वर्क आउट करवात होते हैं और तू सिंपल वर्क आउट बताते हैं आपको जो कि स्टिफनेस दूर करे 23 डे पे चलो तो सिंपल आप बॉल के साथ जो है आप यह सिट अप्स कर सकते हैं जो कि आपके ब्रेन में और आपकी पूरी मसल में जो है ब्लड सप्लाई अच्छी फ्लो अच्छा करेग तो यह आपने करना है आपके अपास बॉल के साथ कर सकते हैं अगर बॉल नहीं है तो आप सिंपल वॉक कर सकते हैं और यह आपका वर्क आउट है दोस्तो अगर यह फर्स वर्क आउट है जो आपने 23rd दे पर करना है और सिंपल वर्क आउट है बॉल के साथ करेंगे और इसी हो जाएगा इस वेरी वोग वर्क आउट वान टू थी फोर्क आउट कर दोस्तों यह है सैंडम आउट यह आपके करना है के साथ विल कर रहे हैं बढ़िया आपको पसीन नहीं है आइध थृट्रिए टर्वी ट्रीज पार सब को आपने एक्सराइज कर रहा है और फिट रहा है दोस्तों रात का डिनर मैं मम्मी को क्या दे रहा हूं और मम्मी क्या पी रहे हैं और साथ में मैं का डिनर ले रहा हूं आपको बताता हूं तो ये डिनर में मम्मी जो है दूद ले रहे हैं और इसमें हल्दी डाली हुई है ठीक आज रोटीनी खाने का मन कर रहा है तो मैं बनाना शेक ले दोगा ठीक है तो ये था दोस्तो 23rd डे का डिनर तो मम्मी ये पीएंगे बस और कल देखते हैं तो दोस्तो थांग्यू फो वाचिंग बाई बाई गुड नाइट मिलते हैं नेक्स वीडियो में